कांग्रेस में बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही है। बीते दिनों जिस तरह का घटनाक्रम देखने को मिला, पायलट गुट के विधायक sachin pilot को मुख्यमंत्री बनाने की मांग करते रहे, वहीं ashok gehlot गुट के विधायक कहीं ना कहीं sachin pilot गुट को गद्दार बताते रहे। इसके बाद वेणुगोपाल की ओर से एक आदेश निकाला गया कि इस पर कोई बयानबाजी नहीं करेगा, लेकिन आज जिस तरह sachin pilot को लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot ने उन्हें गद्दार कहा, इसके बाद सियासी गलियारों में चर्चा का विषय बन गया। हालांकि इसको लेकर BJP लगातार तंज कसती आ रही है कि विधानसभा अध्यक्ष के को जिस तरह इस्तीफे सौंपे गए हैं उनको स्वीकार कर ले। इस वक्त हमारे साथ खास बातचीत के लिए BJP से वरिष्ठ नेता हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन खान जी, इनसे बातचीत करते हैं। सर, लगातार बयानबाजी का दौर देखने को मिल रहा है, जनता के काम नहीं हो रहे हैं, जनता भी चाहती है कि काम हो, लेकिन कांग्रेस अपनी बयानबाजी से ही निकलकर सामने नहीं आ पा रही है।
देखो, Rajasthan की जनता का दुर्भाग्य है कि जब से ये सरकार आई है, ये सरकार अपने आप को बचाने के लिए महीनों फाइव स्टार होटलों में बंद रही। और आपने देखा है कि Rajasthan पूरे भारतवर्ष में बेरोजगारी में नंबर वन, महिलाओं के अत्याचार में नंबर वन, किसानों को कुछ भी नहीं मिल रहा, जबकि इन्होंने कहा कि सरकार बनने के बाद हम दस गिनती करेंगे और किसानों के कर्जे माफ़ करेंगे। आज तक किसान तड़प रहे हैं, उनके कर्जे माफ़ नहीं हुए हैं। बेरोजगारी में पूरे भारत में नंबर वन, बेरोजगारों को गुजरात में जाकर के कांग्रेस कार्यालय के सामने धरना देना पड़ रहा है। ये दुर्भाग्य इस जनता के हैं, Rajasthan की जनता के। जनता अब तैयार बैठी है कि किस तरीके से आने वाले छह महीने पूरे किए जाए और भारतीय जनता पार्टी इस Rajasthan की सत्ता को संभाले और सभी वर्गों को उनके हितों की रक्षा करते हुए उनके अधिकार मिले।
sachin pilot जी कह रहे हैं हम वापस रिपीट करेंगे, लेकिन अंतर्कलह तो साफ तौर पर निकलकर सामने आ रही है और रिपीट करने की बात की जा रही है।
आप तो रिपीट होने की बात कर रहे हैं, ये आने वाले छह महीने भी पूरे होने मुश्किल हो रहे हैं। ये छह महीने भी अब पूरे नहीं होंगे और ये सरकार को पटकनी पड़ने वाली है। ये जनता अब कुछ दिनों में रोड पे आने वाली है कि अब ये जनता पूरे Rajasthan की बेजार हो गई है इनके झगड़े से, क्योंकि ये जब अपने आप को ही बचाने में समय पूरा गंवा रहे हैं, जनता के विकास की तो कोई बात नहीं है। आए दिन देखें ना आप, कैबिनेट मंत्री एक दूसरे के विरुद्ध बयानबाजी कर रहे हैं, अफसर प्रशासनिक अधिकारी केंद्रीय इनके जो कैबिनेट मंत्री उनकी भी सुनते नहीं है। यहाँ का जो पूरा व्यवस्थाएं हैं वो तो अफसरशाही चला रहे हैं, नेताओं के पास कोई पावर नहीं है और पावर का केंद्र है मुख्यमंत्री जी। मुख्यमंत्री अपनी सीट को बचाने में लगे हुए हैं। तो
सतीश पुनिया जी कह रहे हैं हम सरदार शहर का चुनाव तो जीतेंगे जीतेंगे, विधानसभा का चुनाव भी प्रचंड तरीके से जीतेंगे, लेकिन कांग्रेस का कहना है सरदार शहर में ही जो प्रचंड वोटों से जीतने की बात कर रही है, सरदार शहर के परिणाम से ही पता लग जाएगा।
देखो, ये भ्रम नहीं पाले, सरदार शहर का रिजल्ट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाने वाले हैं। जब आज हम वहाँ पर बैठ के कर रहे हैं रैलियाँ, जनता उमड़ रही है सरदार शहर के अंदर में। मैं खुद भी वहाँ बैठक करके आया हूँ। जनता कह रही है कि हम प्रतीक्षा कर रहे हैं कि वोटिंग हो और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट डालें और हमारे कैंडिडेट को बड़े वोटों से जिताएं। और ये भ्रम विधानसभा का भी नहीं पालें। विधानसभा के अंदर में अब के बार रिकॉर्ड तोड़ेंगे, हम ग्यारह में समित करेंगे इनको। पहले तो इक्कीस थी और अब की बार ग्यारह भी आए तो बहुत बड़ी बात है।
राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा में Rajasthan आ रहे हैं, लेकिन गुर्जर समाज विरोध में उतरा हुआ है। rajendra gudha, इंद्राज गुर्जर कह रहे हैं कि BJP और कहीं ना कहीं कांग्रेस के तीन नेता हैं जिनको नोटिस मिला है, ये मिलकर विजय बैंसला को भड़काकर राहुल गांधी की यात्रा को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
कोई किसी को भड़काता नहीं है, सब अपने अपने अधिकारों को मांगने के लिए प्रयास कर रहे हैं। सरकार को बने हुए चार साल हो गए और सरकार ने चार साल में कुछ भी नहीं किया, जीरो बट्टा जीरो। और गुर्जर समाज ही नहीं है, अब तो उनकी यात्राओं को, यात्रा में अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए महिलाएं भी जाने वाली है, युवा भी जाने वाले हैं। और वो ही नहीं है, ये किसान तो जा ही रहे हैं, लेकिन गुजरों के साथ साथ अन्य समाज के लोग भी वहाँ जाने वाले हैं। Rajasthan की जनता त्राही त्राही कर रही है, इनको भारत जोड़ो की चिंता लगी हुई है। पहले अपनी पार्टी को तो ये जोड़ ले, मैं पार्टी भी कर रही है उसको तो जोड़ ही नहीं पा रहे हैं, और पूरे भारतवर्ष को जोड़ने के सपने देख रहे हैं। और भारत को विखंडित करने वाली पार्टी जिसने पाकिस्तान बना दिया, जिसने देश का डिवाइडेशन कर दिया, वो अब कह रहे हैं भारत जोड़ो। ये तो एक जनता के गले उतरने वाली भी बात नहीं है।
आ, तो ये थे BJP के वरिष्ठ नेता जिन्होंने कहा कि कांग्रेस जिस तरह के वादे कर रही है कि हम जीतेंगे विधानसभा चुनाव, लेकिन इस उपचुनाव में उनको परिणाम पता लग जाएंगे, क्योंकि बेरोजगार सड़कों पर है और जो है आम जनता सड़कों पर है, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। कांग्रेस की अंतर्कलह खुलकर लेकर सामने आ रही है। ऐसे में क्या वो चुनाव जीतेंगे, ये भी देखने वाली बात होगी। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.